इस वीडियो में हम चक्रवृद्धि ब्याज के कुछ स्पेशल टाइप के क्वेश्चन को करेंगे, जो इसी साल के सीएचएसएल और एमटीएस एग्जाम का है। और इसके लिए हम आपको ऐसा टेक्निक बताएंगे कि इन सभी क्वेश्चंस को आप चार चार पाँच पाँच सेकंड में कर सकते हैं। तो ये वीडियो काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए पूरा जरूर देखिए। पहला क्वेश्चन है, कोई धनराशि साढ़े बारह प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से उधार दी जाती है। यदि ब्याज के रूप में पहले वर्ष दस सौ चौबीस रुपया प्राप्त होता है तो दूसरे वर्ष का ब्याज कितना होगा? केवल दूसरा साल का ब्याज पूछा है, पहला साल और दूसरा साल। पहला साल का ब्याज दिया हुआ है दस सौ चौबीस रुपया और दूसरा साल का पूछा है। तो देखिए पहला साल अगर दस सौ चौबीस रुपया ब्याज लगा है तो दूसरा साल तो ये दस सौ चौबीस रुपया लगेगा ही, क्योंकि ये दस सौ चौबीस रुपया जो है ये मूलधन का साढ़े बारह परसेंट लगा होगा। मूलधन का साढ़े बारह परसेंट तो दूसरा साल भी लगेगा, लेकिन दूसरा साल में और एक्स्ट्रा ब्याज भी लगेगा जो कि पहला साल का ब्याज का ब्याज होगा, है ना। यानी कि दस सौ चौबीस रुपया का साढ़े बारह परसेंट और लगेगा दूसरा साल। तो निकाल लीजिए दस सौ चौबीस का साढ़े बारह परसेंट, और साढ़े बारह परसेंट का मतलब होता है एक बटा आठ, यानी कि इसका एक बटा आठ भाग निकालना पड़ेगा। तो इसको सोल्व करेंगे तो ये देखिए काटेंगे, एक बार में कटेगा दो बचेगा बाईस, आठ दूना सोलह, बचेगा छः, आठ आठ चौसठ, यानी कि एक सौ अट्ठाईस रुपया ब्याज और लगेगा दूसरा साल। तो दूसरा साल टोटल ब्याज कितना लगेगा, जोड़ लीजिए, आठ चार बारह, हाथ में रहा एक, दो दो चार और एक पाँच, एक और एक, यानी कि दूसरा साल टोटल ग्यारह सौ बावन रुपया ब्याज लगेगा। तो बी ऑप्शन आंसर आ जाएगा। अगर समझ में आया और अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिए। अब देखते हैं अगले क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन है, कोई धनराशि आठ प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से उधार दी जाती है। यदि पहले वर्ष ब्याज के रूप में बहत्तर रुपया प्राप्त होता है तो दूसरे वर्ष का ब्याज ज्ञात करें। तो एकदम सेम क्वेश्चन है, इसलिए इसको आप लोग अपने से करेंगे और आंसर कमेंट बॉक्स में देंगे। देखते हैं कितने लोग इसका सही आंसर दे पाते हैं, हम सभी का रिप्लाई करेंगे। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन है, कोई धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज की वार्षिक दर से उधार दी जाती है जो दो वर्ष में 1.44 गुना हो जाती है, तो ब्याज की दर ज्ञात करें, है ना। दो साल में जो मूलधन है वो एक दशमलव चार चार गुना हो जाता है। इसका मतलब अगर हम मूलधन को एक मान लें तो दो साल में टोटल पैसा हो जाएगा एक दशमलव चार चार, क्योंकि एक में एक दशमलव चार चार को गुना करेंगे तो इतना ही रहेगा, है ना। चूंकि कह रहा है दो साल में इतना गुना हो जाता है, तो अगर एक रुपया होगा तो ये इतना रुपया हो जाएगा। तो अगर हम मूलधन और मिश्रधन का रेशियो निकालें और इस दशमलव को हटा दें तो यहाँ पर दो जीरो आ जाएगा, यानी कि सौ रुपया से एक सौ चौवालीस रुपया हो जाएगा, है ना। तो ये दो साल में होगा, सौ रुपया से एक सौ चौवालीस रुपया। तो एक साल में कितना होगा, इसके लिए दोनों का स्क्वायर रूट करेंगे, है ना। हम आपको पहले बताए थे कि अगर दो साल में बोलेगा तो स्क्वायर रूट करना है, तीन साल में रहेगा तो क्यूब रूट करना है, चार साल में रहेगा तो फोर्थ रूट करना है। इससे क्या होगा कि एक साल में कितना से कितना होगा ये पता चल जाएगा। जैसे देखिए सौ रुपया से एक सौ चौवालीस रुपया होता है दो साल में, तो आप दोनों का देखिए स्क्वायर रूट कर देंगे तो ये हो जाएगा दस और ये हो जाएगा बारह, यानी कि एक साल में दस रुपया जो है वो बारह रुपया हो जाएगा। तो ब्याज कितना होगा, दो रुपया, दो रुपया ब्याज होगा कितना पर, दस रुपया पर। तो दो रुपया ब्याज अगर दस रुपया पर हुआ तो सौ पर कितना, यही हो जाएगा रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो ये देखिए कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा बीस परसेंट, तो बीस परसेंट आंसर आ जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, कोई धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज की वार्षिक दर से उधार दी जाती है जो तीन वर्षों में एक दशमलव तीन तीन गुना हो जाती है, तो ब्याज की दर क्या है, है ना। तीन वर्ष में इतना गुना हो जाता है, तो अगर हम मूलधन को एक मान लें तो तीन साल में टोटल पैसा कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा एक दशमलव तीन तीन एक। अब फिर से अगर हम इन दोनों का रेशियो निकालें मूलधन और मिश्रधन का, और दशमलव को अगर हटा दें तो इस दशमलव को हटाने के बदले में यहाँ पर तीन जीरो आएगा, है ना, क्योंकि दशमलव के बाद यहाँ पर तीन अंक है, यानी कि एक हजार रुपया जो है तीन साल में तेरह सौ इकतीस रुपया हो जाएगा। तो ये तीन साल में होगा, तो एक साल में कितना होगा, इसके लिए दोनों का क्यूब रूट करेंगे, तीन साल है तो क्यूब रूट। तो देखिए एक हजार का क्यूब रूट कितना हो जाएगा दस, और तेरह सौ इकतीस का कितना होता है ग्यारह, यानी कि एक साल में दस रुपया जो है ये ग्यारह रुपया हो जाएगा। तो ब्याज कितना होगा एक रुपया, कितना पर, दस रुपया पर। तो दस रुपया पर अगर एक रुपया ब्याज होता है तो ये कितना होता है दस प्रतिशत, चूंकि एक बटा दस का मतलब ही होता है दस प्रतिशत, है ना। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, चक्रवृद्धि ब्याज की चार प्रतिशत वार्षिक दर से छह सौ पच्चीस रुपया की राशि कितने वर्षों में छह सौ छिहत्तर रुपया हो जाएगी। मूलधन दिया हुआ है छह सौ पच्चीस रुपया और ये हो जाता है छह सौ छिहत्तर रुपया। तो कह रहा है कि ये कितना समय में होगा जबकि ब्याज की दर चार प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि है। तो कभी भी मूलधन और मिश्रधन दिया रहे और समय पूछा जाए तो हमें यह देखना है कि जो मूलधन और मिश्रधन दिया हुआ है इसका square root, cube root, fourth root कोई भी रूट निकल रहा है कि नहीं। अगर ऐसे ही निकल गया तो ठीक है, नहीं तो दोनों को काट करके छोटा करके देखेंगे। छोटा करने के बाद निश्चित रूप से कोई भी रूट निकल जाएगा। जैसे यहाँ पर देखिए दोनों का स्क्वायर रूट निकल रहा है, है ना, चूंकि ये 625 जो है ये 25 का स्क्वायर है और 676 जो है 26 का स्क्वायर है, तो स्क्वायर रूट निकल रहा है तो आंसर हो जाएगा दो साल। अगर क्यूब रूट निकलता तो आंसर हो जाता तीन साल, अगर फोर्थ रूट निकलता तो आंसर हो जाता चार साल। जैसे अगला सवाल को देखिए, ये कह रहा है कि चक्रवृद्धि ब्याज की चार प्रतिशत वार्षिक दर से बारह सौ रुपया की राशि कितने वर्षों में, सॉरी यहाँ पर क्वेश्चन गलत टाइप किया गया है, यहाँ पर पांच प्रतिशत होगा, है ना। पांच प्रतिशत वार्षिक दर से बारह सौ रुपया की राशि कितने वर्षों में तेरह सौ तेईस रुपया हो जाएगी। तो देखिए मूलधन दिया हुआ है बारह सौ रुपया और ये हो जाता है तेरह सौ तेईस रुपया, और कह रहा है कि ये कितना समय में होगा। तो अब देखना है कि इन दोनों का square root, cube root, fourth root कोई भी रूट निकल रहा है कि नहीं। अगर नहीं निकलेगा तो दोनों काट करके छोटा करेंगे। तो यहाँ पर देखिए इन दोनों का कोई भी रूट नहीं निकल रहा है, तो पहले इन दोनों को काटेंगे। तो अगर तीन से काटें तो ये हो जाएगा चार सौ, और इसको तीन से काटेंगे तो चार तिया बारह बचेगा, फिर बारह, फिर चार तिया बारह और फिर एक बार में कट जाएगा। तो अब देखिए इन दोनों का स्क्वायर रूट निकल रहा है, 400 जो है ये 20 का स्क्वायर है और 441 जो है 21 का स्क्वायर है। तो देखिए स्क्वायर रूट निकल रहा है, है ना, दो पावर में, इसलिए आंसर हो जाएगा दो साल। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, चक्रवृद्धि ब्याज की वार्षिक दर से तीन वर्ष में सत्ताईस रुपया की राशि चौसठ रुपया हो जाती है, तो ब्याज की दर क्या है।
सत्ताईस रुपया जो है ये चौंसठ रुपया हो जाता है कितना दिन में, तीन साल में। तो ब्याज की दर निकालना है। तो ऐसे सवाल में आपको देखिए तीन साल दिया हुआ है तो दोनों का क्यूब रूट करना है, है ना। तीन साल में दोनों का क्यूब रूट करेंगे तो हमें एक साल के लिए पता चल जाएगा रेशियो मूलधन और मिश्रधन का, एक साल में कितना मूलधन कितना हो जाएगा वो पता चल जाएगा। तो देखिए इसका क्यूब रूट होता है तीन और इसका होता है चार, यानी कि एक साल में तीन रुपया से चार रुपया हो जाएगा। तो ब्याज कितना होगा, एक रुपया, कितना पर, तीन पर, तो सौ में से कितना, यही हो जाएगा रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो एक सौ को तीन से भाग देंगे तो आंसर आ जाएगा thirty three one by three percent. ऐसे भी एक बटा तीन का मतलब ही होता है thirty three one by three percent.